इंडियन प्रीमियर लीग की टीम लखनौ सूपर जाइंट्स के कोच एंडी फ्लार का मानना है कि लोकेश राहुल भारत्य क्रिकेट टीम के बहतरीन कप्तान हो सकते है। राहुल ने साथ वंडे, तीम टेस्ट और एक टीट्वेंटी में भारत्य टीम का नितरत्व किया है। कुछ समय पहले तक उन्हें तीनों प्रारूप में टीम का नितरत्व करने के मामले में रोहिच शर्मा का उत्तराधिकारी समझा जा रहा था। लेकिन सीमे तोवरों के क्रिकिट में पुरानी शैली के बल्लेबाजी के कारण वो भारत्य टीट्वेंटी अंतराष्ट्र टीम से बाहर है। इसके साथ ही IPL में चैंपियन बनने के बाद हादिक पांडिया सीमित ओवरों के प्रारूप में भारत के कप्तान बनने के सबसे मजबूत दाविदार है। वो रोहिच शर्मा और विराट कोली और राहूल के गयर मौजूद्गी वाली भारतिय टीट्वेंटी टीम का पहले से ही नित्रत्व कर रहे हैं। फ्लावर वर्तमान में गल्फ जाइंट्स टीम को अपनी सेवाय दे रहे हैं। इंटरनेशनल लीग टीट्वेंटी में अडानी स्पोर्ट लाइन के इस फ्रेंचाइजी टीम के कोच को अपने आईपिल कप्तान से काफी उमीद हैं। फ्लावर ने शनिवार को यहां कहा कि राहूल के पास शानदार बल्लेबाजी कोशन है और वो बहतरीन तरीके से टीम का नेत्रत्व कर सकते हैं। फ्लावर ने कहा पहली बार उसे तब मिला जब मैं इंगलिंड लांस को कोचिंग दे रहा था हम त्रिवेंडरम में भारते के खिलाफ खिल रहे थे मैं उसी समय से राहूल पर नज़र रख रहा हूँ इस पूर्व विकेट कीपर बलेबाज ने राहूल की कप्तानी कोशल की प्रशंगसा की और कहा वो कमाल का युवा खिलाडी है और वास्तव में अच्छा नेत्रत्व करता भी है वो बहुत शांत रहता है मैं उसके साथ काम करने का लुट्फ उठाता हूँ कप्तान के तौर पर हार्दिक के उभरने के बारे में पूछे जाने पर फ्लार ने कहा मेरा मानना है कि राहूल अच्छा कप्तान साबित होगा मैं दूसरे खिलाडियों के बारे में बहुत अच्छी तरह से नहीं जानता इसलिए उस पर कुछ टिपड़ी नहीं करना चाहूंगा उन्होंने राहूल को वैवाहिक जीवन की शुपकामनाई भी दी राहूल अपनी गर्फरेंड बॉल्वोड आक्टरिस साथिया शेटी के साथ शादी के बंधन में बंधने जा रहे फ्लावर विभिन देशों में लीग टीमों को कोचिंग दे रहे और उन्होंने कहा कि वो फ्रेंचाइजी टीमों के साथ अपनी भूमिका काल लुद्फ उठा रहे बायहाद के इस पूर बल्लेबाज ने कहा फिलाल में फ्रेंचाइजी क्रिकेट के कारण साल भर काफी व्यस्त रहता हूँ मैं वास्तव में एक टीम से दूसरी टीम से जुड़ने की चुनौती का लुद्फ उठा रहा हूँ मुझे टीम की जरूरत के हिसाब से अपनी कोचिंग शैली में बदलाव करना होता है मुझे विभिरने टीमों के साथ अलग-अलग देशों की संस्कृती का अनुभव करने का मौका मिलता है